नमस्कार बच्चों, मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने channel Wifi-Study with Nandini में। बच्चों, मैंने अपने चैनल की शुरुआत इतिहास विषय से की है और जिसमें हमने क्लास इलेवेंथ की हिस्ट्री प्रारंभ करी है। क्लास इलेवेंथ की हिस्ट्री के क्रम में हमने चैप्टर फर्स्ट यानी समय की शुरुआत से अच्छे से पढ़ा, समझा और उसके दो वीडियोस उपलब्ध हैं। आज के इस वीडियो में हम इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज यानी बहुविकल्पीय प्रश्न का अध्ययन करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे और कुछ रिवीजन करेंगे। चलिए आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक, निम्नलिखित में से आदि मानव से संबंधित कौन सा स्थल अफ्रीका में नहीं है? यानी क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि वो ये जो जगह दी गई है चार, इनमें से कौन सी ऐसी जगह है जो अफ्रीका महाद्वीप में नहीं है? देखो, कुबुफोरा के बारे में हमने पढ़ा था, मैप में मैंने आपको दिखाया था जो अफ्रीका महाद्वीप में है। ओल्डीवई गोर्ज आपको पता होगा, यहाँ से ऑस्ट्रेलोपिथिकस की खोज हुई थी और ये भी अफ्रीका में है। केन्या अफ्रीका में है। तो कौन सी जगह नहीं है? वो है जावा। यानी जो हमारा करेक्ट आंसर हुआ वो क्या हुआ बच्चों? जावा। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से कौन सी प्राइमेट समूह की विशेषता नहीं है? प्राइमेट समूह में मैंने आपको बताया था कि ये वो समूह होता है जिसमें वानर, मानव और बंदर और लंगूर के कुछ रूप पाए जाते हैं। अब के क्वेश्चन कह रहा है कि ये जो चार विशेषताएँ दी गई हैं उनमें से कौन सी विशेषता प्राइमेट समूह में नहीं पाई जाती? तो देखो, इनमें दुग्ध ग्रंथियाँ होती हैं, ये बात बिल्कुल सही है। इनके शरीर पर बाल होता है, हमने ये भी पढ़ा है। बच्चा माता के गर्भ में पलता है, ये बात भी सही है। इनके दांत एक ही किस्म के होते हैं, नहीं, ये नहीं है, क्योंकि हमने पढ़ा था कि जो प्राइमेट समूह के जो जो भी प्रजातियाँ हैं उनमें जो दांतों की बनावट है, दांत अलग-अलग किस्म के हैं। तो यानी जो हमारा सही आंसर हुआ वो क्या हुआ? घ।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रांस में स्थित लेस्कॉस एवं शोवे की गुफाएँ किस लिए प्रसिद्ध हैं? यानी वहाँ पर क्या होता है? तो हमने अच्छे से पढ़ा था कि ये वो गुफाएँ हैं जहाँ पर आदि मानव चित्रकारी करता था। गुफाओं में बहुत सारी चित्रकारियाँ मिली हैं। उन चित्रकारियों का जब अध्ययन किया गया तो पाया गया कि वो आदि मानवों ने बनाई हैं। देवी देवताओं के चित्र नहीं थे उसमें, पेड़ पौधों के चित्र नहीं थे और औज़ार निर्माण का वहाँ पर कोई अवशेष नहीं मिला है। यानी जो गुफाएँ थी वो इसीलिए प्रसिद्ध थी कि उनकी छतों पर, उनकी दीवारों पर चित्रकारियाँ की गई थी। यानी जो हमारा करेक्ट आंसर है वो क्या है? क। नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉक्स ग्रोव की गुफा कहाँ स्थित है? बॉक्स ग्रोव एक गुफा है। जब हम पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि ये कहाँ पाई जाती है, ये कहाँ स्थित है? इंग्लैंड में। कहाँ स्थित है बच्चों? इंग्लैंड में। पंच ब्लेड तकनीक निम्न में से किससे संबंधित है? आपको याद होगा कि मैंने एक आपको डायग्राम दिखाया था जिसमें पंच ब्लेड तकनीक के बारे में बताया था, जिसमें पाँच तरीके थे औज़ार को बनाने के। यानी कि ये शिकार करने की तकनीक नहीं थी, ये गुफा में चित्रकारी की तकनीक नहीं थी, ये क्या था? ये औज़ार निर्माण की एक तकनीक थी। आदि मानव के इतिहास की जानकारी के स्रोत क्या हैं? यानी वो कौन से अवशेष हैं या वो कौन से स्रोत हैं, कौन से सोर्सेज हैं जिसके माध्यम से हम आदि मानव के इतिहास की जानकारी रखते हैं। तो जीवाश्म, पत्थर के औज़ार, गुफाओं की चित्रकारियाँ, ये तीनों की तीनों हैं। यानी जो हमारा आंसर नंबर हुआ वो क्या हुआ? घ। हादजा लोग किस जानवर का शिकार नहीं करते थे? पिछले वीडियो में मैंने जब हादजा जनसमूह के बारे में, शिकारी संग्राहक समाज के बारे में मैं आपको बता रही थी, तो मैंने आपको बताया था कि जो हादजा जनसमूह के लोग होते हैं वो वो जो है हाथी का शिकार नहीं करते थे। किसका शिकार नहीं करते थे? हाथी का शिकार नहीं करते थे। यानी खरगोश, कछुआ, लकड़बग्गा, ये तीनों आंसर हमारा क्या हुआ? रॉन्ग हो गया, गलत हो गया। और सही आंसर हमारा क्या है? हाथी है।
अपमार्जन का क्या अर्थ होता है? आपको याद होगा अच्छे से कि जब मैं आपको वीडियो में पढ़ा रही थी तो मैंने आपको बताया था कि आदि मानव भोजन इकट्ठा करता था। तो उस भोजन इकट्ठा करने के उसके तरीके में वो मरे हुए जानवरों की को खाता था। मरे हुए जानवरों की लाशों से मांस मज्जा खुरच खुरच कर निकालना, ये अपमार्जन की विधि कहलाती है। और भोजन प्राप्त करने का एक उसका तरीका है और भोजन इकट्ठा करने का एक तरीका है, यानी क और ख दोनों सही है। इसका आंसर क्या हुआ? क और ख, भोजन प्राप्त करने का एक तरीका भी है और ये लाशों से मांस मज्जा खुरच खुरच कर निकालता है। आंसर नंबर घ इज करेक्ट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन, पत्थर के औजार बनाने एवं इस्तेमाल करने का सबसे प्राचीन साक्ष्य कहाँ से मिला है? इथियोपिया, केन्या, क और ख दोनों उपरोक्त में से कहीं से नहीं। नहीं, यहाँ पर जो सही आंसर है वो इथियोपिया और केन्या, ये दोनों है। यहाँ से हमें पत्थर के औजार बनाने के सबसे प्राचीन साक्ष्य मिले हैं। और हमने ये भी पढ़ा था कि पत्थर के औजार बन, जो वो प्रजाति कौन थी जो पत्थर के औजार बनाती थी, सबसे अच्छे औजार बनाती थी पत्थर के, वो था ऑस्ट्रेलोपिथिकस। ऑस्ट्रेलोपिथिकस मानव के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ है? आपको स्टोरी शायद याद हो। ओमो इथियोपिया नहीं, टेरा अमाटा फ्रांस नहीं। आपको शायद स्टोरी याद हो जिसमें मैंने लुई लिक, लिकस की स्टोरी सुनाई थी और मेरी की स्टोरी सुनाई थी, जिसमें किस तरीके से लुई लिकस बीमार हो जाता है और मेरी खोज पर जाती है और उसको ऑस्ट्रेलोपिथिकस के दांत मिलते हैं। यानी कि, और वो जो जगह कौन है, वो है ओल्डीवई गोर्ज, तंजानिया में जो है। और इसकी एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी आपकी बुक में दी हुई है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, योजनाबद्ध तरीके से सोच समझकर जानवरों का शिकार करने का सबसे पुराना स्पष्ट साक्ष्य कहाँ से मिला है? यानी पहले प्लानिंग करना, सोचना, समझना कि किस तरीके से जानवरों का शिकार किया जा सकता है, इस, इसका जो सबसे पुराना और स्पष्ट साक्ष्य है वो कहाँ से मिला है? बॉक्स ग्रोव से, शोनिंजन से, क एवं ख दोनों से या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको शायद याद हो पिछले वीडियो में बहुत क्लियरली मैंने बोला था कि यहाँ से यानी बॉक्स ग्रोव दक्षिणी इंग्लैंड और शोनिंजन जर्मनी, ये दो स्थान ऐसे थे जहाँ पर योजनाबद्ध और सोच समझकर जानवरों का शिकार करने का साक्ष्य मिला है। गुफाओं में निवास स्थान के लिए दो चूल्हों एवं भिन्न भिन्न प्रकार के खाद्य स्रोतों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? यानी गुफाओं में निवास करने का साक्ष्य और साथ में वहाँ पर दो चूल्हे मिले और अलग अलग प्रकार के खाद्यों के स्रोत मिले, जिसमें विभिन्न प्रकार की मछलियाँ पक्षियों के अंडे, विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियाँ, ये सारी चीज़ें मिली थी। लेजरेट गुफा से, बॉक्स ग्रो दक्षिणी इंग्लैंड में जो है वहाँ से, शोनिंजन जो जर्मनी में है वहाँ से, या उपरोक्त सभी। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है लेजरेट गुफा, जो दक्षिणी फ्रांस में स्थित है, वहाँ से हमें इस तरीके का अवशेष मिला है। टेरा अमाटा किस लिए प्रसिद्ध है? टेरा अमाटा किस लिए प्रसिद्ध है? औज़ार बनाने के कारखाने के लिए, सामयिक मौसमी प्रवास के लिए घास फूस और लकड़ी की छत वाली कच्ची कमज़ोर झोपड़ियों हेतु, क एवं ख दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको मैं अच्छे से समझा दूँ कि टेरा अमाटा वो पूरा तत्व, पुरातात्विक स्थल था जहाँ पर लोग सामयिक रूप से, यानी मौसम में जब कुछ परिवर्तन आ जाता था तब वो एक जगह से दूसरी जगह पर चले जाते थे और वो जो झोपड़ियाँ थी वो घास फूस और लकड़ी की छत और कमजोर झो कमजोर झोपड़ियों से या लकड़ियों से बनी होती थी। यानी इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है? ख। सबसे पहले पत्थर के औज़ार किसने बनाए थे? ऑस्ट्रेलोपिथिकस ने, होमो हैबिलिस ने, होमो एरेक्टस ने या उपरोक्त में से कोई नहीं? होमो हैबिलिस सबसे अच्छा औज़ार बनाने वाला, होमो एरेक्टस अपने दोनों पैरों के बल पर सीधे खड़े होकर चलने वाला पहला प्रजाति, और ऑस्ट्रेलोपिथिकस ये वो प्रजाति थी जो सबसे पहले जिसने पत्थर के औज़ार बनाए। यानी हमारा करेक्ट आंसर क्या है? नंबर क। आल्टामीरा की गुफा में किसका चित्र मिला है? आल्टामीरा की गुफा में किसका चित्र मिला है? आल्टामीरा कहाँ है बच्चों? स्पेन में।
हमने पढ़ा था ना कल की वीडियो में तो अल्टामीरा कहाँ है? स्पेन में है। और यहाँ पर किसके चित्र मिले हैं? गौरों अर्थात जंगली बैल के, साकिन के, लकड़बग्घों या उल्लुओं के या उपरोक्त में से सभी के। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है गौरों अर्थात जंगली बैल के, जिसमें हम अल्टामीरा की गुफा में हमने पढ़ा था ना कि इसकी जो चित्रकारी थी और इसका जो कलर हुआ था वो एक अलग प्रकार की, की ले का प्रयोग किया गया था इसके रंगने में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आदि मानव के द्वारा प्रयोग की गई गुफाएँ किस लिए प्रसिद्ध थीं? पत्थर के औजारों के रखरखाव के लिए, जानवरों की सैकड़ों चित्रकारियों के लिए, पुरातन बर्तनों के अवशेषों के लिए या उपरोक्त सभी में से। देखो, जहाँ पर भी गुफा की बात आएगी तो उसमें सबसे पहले जो शब्द आएगा वो थी चित्रकारी, क्योंकि हमने इस चैप्टर में जितनी भी गुफाएँ पढ़ी हैं उसमें चित्रकारियाँ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो किस लिए प्रसिद्ध था? जानवरों की सैकड़ों चित्रकारियों के लिए। कुंगसैन नामक शिकारी संग्राहक समाज कहाँ रहता था? Question number seventeen. Box Grove दक्षिणी इंग्लैंड में, कालाहारी मरुस्थल अफ्रीका में, शोनिंजन जर्मनी में या उपरोक्त में से कोई नहीं। ये एक शिकारी संग्राहक समाज था जो अपना भोजन शिकार करके या फिर भोजन भोजन का की गैदरिंग करके उसका संग्रहण करके इकट्ठा करता था। और जो इसका जो जीवन है वो किस पर? जंगलों पर निर्भर करता था और जंगलों से मिली हुई चीजों का व्यापार करके अपना ये जीवन यापन करता है। तो ये जो कुंग सैन नामक शिकारी संग्राहक है वो पाया जाता है कालाहारी मरुस्थल अफ्रीका में। आंसर नंबर ख। हादजा जनसमूह कहाँ निवास करता था? कल के वीडियो में मैंने आपको अच्छे से समझाया है। लेक इयासी झील खारे पानी की विभ्रंश घाटी में, कालाहारी मरुस्थल अफ्रीका में, ख क एवं ख दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है लेक इयासी झील खारे पानी की विभ्रंश घाटी में। आंसर नंबर क इज अ राइट आंसर। आज के शिकारी संग्राहक समाजों में स्त्री पुरुष दोनों की भूमिका किस प्रकार की होती है? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, शिकार संग्रहण, औजार बनाना, क एवं ख दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं।
जब हम आज के शिकारी संग्राहक समाजों का अध्ययन करते हैं तो हम ये देखते हैं कि स्त्री और पुरुष दोनों मिलकर काम कर रहे हैं। स्त्रियाँ घर का भी काम करती हैं, पुरुषों के काम में भी मदद करती हैं। इस तरीके से शिकार संग्रहण और औज़ार बनाना, ये दोनों काम स्त्री और पुरुष दोनों मिलकर करते हैं। तो क एवं ख, यानी आंसर नंबर ग is correct answer. Question number twenty बीस, हिमयुग का प्रारंभ कब हुआ? 25 लाख वर्ष पहले 30 लाख वर्ष पहले 15 लाख वर्ष पहले या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हिमयुग का प्रारंभ होता है 25 लाख वर्ष पहले। हमने पढ़ा था ना कि 25 लाख वर्ष पहले जो ध्रुव थे उस पर हिम की चादर बिछ गई थी और वो टाइम पीरियड था 25 लाख वर्ष पहले, जिससे तापमान कम हो गया, जंगल कम होने लगे, घास के मैदानों का प्रादुर्भाव होने लगा और ऑस्ट्रेलोपिथिकस की जो स्थिति थी वो धीरे धीरे क्या होने लगी, समाप्त होने लगी और मानव की दूसरी प्रजातियों ने जन्म लेना प्रारंभ कर दिया। अंतिम हिम, हिमयुग का अंत होने पर कैसे मौसम की शुरुआत हुई थी? अंतिम हिमयुग जब समाप्त होता है तो धीरे धीरे जो मौसम है वो कैसा हो जाता है? ठंडा और शुष्क हो जाता है, अधिक गर्म और नम हो जाता है कि क और ख दोनों हो जाता है या उपरोक्त में से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर था, जब हिमयुग समाप्त होता है तो तापमान बढ़ने लगता है और जो बारिश है उसकी मात्रा धीरे धीरे क्या होने लगती है, बढ़ने लगती है। तो अधिक गर्म और नम मौसम, यानी आंसर नंबर ख। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, आधुनिक मानव को पुरातत्वविदों ने क्या नाम दिया? जो आधुनिक मानव है, जो आज का मानव जिसे कहा जाता है, उसको पुरातत्वविदों ने क्या कहा? Homo erectus, Homo habilis, Homo sapiens या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। होमो एरेक्टस बताया जा चुका है, होमो हैबिलिस, होमोसेपियंस यानी प्राज्ञ मानव यानी चिंतनशील मानव, यानी आंसर नंबर ग सही आंसर है। होमोनिड किस प्रकार के सदस्य थे? Question number twenty three, hominid किस परिवार के सदस्य थे? हमने पढ़ा है इसके बारे में। होमोनिडेई परिवार के थे, ऑस्ट्रेलोपिथिकस वंश के थे, होमोसेपियंस के थे या उपरोक्त में से कोई नहीं। बच्चों, जब हम मानव की विभिन्न प्रजातियों के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने पढ़ा था कि होमोनिड होम, होमिनिडेई परिवार के सदस्य थे और जो होमोनिडों का पहला वंशज था वो था ऑस्ट्रेलोपिथिकस। फिर होमो हैबिलिस होता है, फिर होमो इरेक्टस होता है, फिर होमोसेपियंस आता है। इस तरीके से धीरे धीरे करके मानव की विभिन्न प्रजातियों का जन्म होता है। यानी हमारा करेक्ट आंसर क्या हुआ? क। स्वर तंत्र का विकास कब हुआ? स्वर तंत्र का मतलब क्या होता है? यानी बोलने की प्रक्रिया में स्वर कब प्रयोग में आने लगा या मानव ने स्वर का प्रयोग कब प्रारंभ किया? वो टाइम पीरियड क्या था? दो लाख वर्ष पहले, तीन लाख वर्ष पहले, पाँच लाख वर्ष पहले या उपरोक्त में से कोई नहीं? तो हमने पढ़ा था कि इसका दो लाख वर्ष पहले, यानी आंसर नंबर क। Question number twenty five, Charles Darwin द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या था? चार्ल्स डार्विन कौन थे? एक जैव वैज्ञानिक थे जिन्होंने मनुष्य की उत्पत्ति, योग्यतम की उत्तरजीविता जैसे सिद्धांतों का निर्माण किया और बताया कि जो आज का मानव है वो धीरे-धीरे विभिन्न प्रकार के प्राणियों के परिवर्तन से ही आज का मानव पैदा हुआ है। यानी उसका जो शारीरिक बनावट है, उसका जो बुद्धि, बुद्धि का विकास है, वो धीरे-धीरे विभिन्न प्र-, प्रकार के प्राणियों के बाद ही उसने जन्म लिया है। तो चार्ल्स डार्विन द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या था? Species on the earth, on the origin of species, the birth of first human, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप सबको अच्छे से पता होगा, मैंने फर्स्ट वीडियो में इनकी बुक का नाम बताया था, on the origin of species. यानी आंसर नंबर ख क्या है बच्चों? करेक्ट आंसर है। जैसा कि हमने इस वीडियो में विभिन्न प्रकार के प्रश्न हल किए, उसके आंसर हल किए और साथ में ही कुछ टॉपिक्स के ऊपर डिस्कस किया, इस क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करा। बच्चों, अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाए गए कंटेंट अच्छे से समझ में आ रहे हों, आपको लग रहा हो कि आपको इस सब्जेक्ट से रिलेटेड जो नॉलेज चाहिए वो मिल रही हो, तो आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए।
नेक्स्ट वीडियो में बेटा मैं सेकंड चैप्टर लेकर आऊँगी, विश्व के प्रमुख विषय। इसका जो सेकंड चैप्टर है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। और इसके साथ ही हमारा जो फ़र्स्ट पार्ट है, यानी फ़र्स्ट चैप्टर है क्लास इलेवेंथ की हिस्ट्री का, वो यहीं पर समाप्त होता है। आई होप कि आपको कंटेंट अच्छे से समझ में आया होगा। थैंक यू बच्चों।